Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम फिर एक बार हाजिर हैं आपके सामने एक नई क्लास लेके, और इसमें दस नए क्वेश्चन की हम फिर से प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले विशिष्ट बालक का संबंध है। इन्होंने पूछा है कि जो विशिष्ट बालक होते हैं उनका संबंध किससे होता है? बुद्धि स्तर से, निष्पत्ति स्तर से, आर्थिक स्तर से और सामाजिक स्तर से। तो यहाँ पे आप सभी जानते होंगे कि जो विशिष्ट बालक हैं उनका संबंध किससे होता है। ऑप्शन ए आंसर है यहाँ पे कि बुद्धि स्तर से। उसके बाद सर्वप्रथम बुद्धि लब्धि का प्रत्यय किसने दिया था? जो आईक्यू का प्रत्यय था वो यहाँ पे सर्वप्रथम पूछा कि सबसे पहले किसने दिया था। तो ऑप्शन ए है टर्मन ने, ऑप्शन बी है बीने ने, ऑप्शन सी है बर्ट ने और ऑप्शन डी है स्पीयरमैन ने। तो ये क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा कि सर्वप्रथम बुद्धि लब्धि का प्रत्यय किसने दिया था, आप सभी जानते होंगे। तो यहाँ पे आंसर है ऑप्शन बी, बीने ने। तो आप भी एक बार अपने अनुसार अनुमान लगा लीजिए, लग, अनुमान लगाया कीजिए, क्योंकि जब भी हम किसी भी क्वेश्चन के बारे में बताते हैं तो हमारे आंसर बताने से पहले आप खुद भी अनुमान लगा के देखा कीजिए कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं। तो इसलिए हम टाइम भी देते हैं कि ताकि आप भी खुद से अनुमान लगा सकें कि उसका आंसर क्या हो सकता है। तो अगला क्वेश्चन है कि विशिष्ट बालकों से तात्पर्य है। विशिष्ट बालकों से तात्पर्य है ऑप्शन ए प्रतिभाशाली बालक, ऑप्शन बी सृजनात्मक बालक, ऑप्शन सी उच्च बुद्धिलब्धि और ऑप्शन डी ये सभी। तो यहाँ पे हमें देखना कि जो विशिष्ट बालक होते हैं उनका तात्पर्य किससे होता है, कि प्रतिभाशाली बालकों से होता है, सृजनात्मक बालक से होता है, उच्च बुद्धिलब्धि से होता है और डी ये सभी। तो जो विशिष्ट बालक होते हैं उनमें ये सभी गुण पाए जाते हैं कि वो प्रतिभाशाली भी होते हैं, सृजनात्मक भी होते हैं और उच्च बुद्धिलब्धि उनमें पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषताएं हैं। तो यहाँ पे विशिष्ट बालकों की विशेषताएं बतानी है कि उनका उत्तम शारीरिक विकास होता है। उसके बाद ऑप्शन बी है शैक्षिक विकास और ऑप्शन सी है बौद्धिक विकास और ऑप्शन डी है ये सभी। तो ये हमें टर्मन के अनुसार बताने हैं। टर्मन ने जो विशिष्ट बालक की विशेषताएं बताई है तो उनके अकॉर्डिंग बताने हैं कि बच्चे में उत्तम शारीरिक विकास भी होता है, शैक्षिक विकास भी होता है उसका और बौद्धिक विकास भी होता है। तो यहाँ पे आंसर है ऑप्शन डी ये सभी। आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे आप देख रहे हो प्रतिभाशाली बालक की समस्याएं होती हैं। यहाँ पे समस्याएं पूछी गई है जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं उनकी। तो परिवार में समायोजन, ऑप्शन बी है विद्यालय में समायोजन, ऑप्शन सी है समाज में समायोजन और ऑप्शन डी है ये सभी। कि जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं उनको किन किन चीज़ों में समस्याएं होती है। तो परिवार में भी उनको समायोजन करने में समस्या होती है, विद्यालय में भी समायोजन करने में समस्या होती है और समाज में भी। तो यहाँ पे भी ऑप्शन डी है ये सभी, क्योंकि जो इनका आईक्यू लेवल है वो दूसरों के आईक्यू लेवल से मैच नहीं कर पाता, तो इसलिए ये हर जगह ही समस्या पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालक की विशेषता होती है। तो यहाँ पे हमें प्रतिभाशाली बालक की विशेषताएं देखनी है। ऑप्शन ए है कि वो मौलिक चिंतन कर सकते हैं, ऑप्शन बी है अधिक बोधगम्यता की शक्ति होती है उनमें, ऑप्शन सी है शब्द भंडार अधिक होता है, ऑप्शन डी है ये सभी। कि जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं वो क्या-क्या कर सकते हैं। तो मौलिक चिंतन बिल्कुल कर सकते हैं वो, अधिक बोधगम्यता की शक्ति होती है उनमें और उनका शब्द भंडार भी विस्तृत होता है। तो इसका भी आंसर है डी, ये सभी। आगे 27 क्वेश्चन है, तो प्रतिभाशाली बालकों को शिक्षा व्यवस्था का स्वरूप, तो उनके शिक्षा व्यवस्था का स्वरूप बताना कैसा होता है। ऑप्शन ए है विशिष्ट विद्यालय होते हैं, ऑप्शन बी विशिष्ट पाठ्यक्रम होता है, ऑप्शन सी योग्य अध्यापक होते हैं। तो शिक्षा का जो शिक्षा व्यवस्था है उसके स्वरूप में क्या-क्या होते हैं, तो विशिष्ट विद्यालय भी होते हैं, विशिष्ट पाठ्यक्रम भी होते हैं और विशिष्ट अध्यापक भी होते हैं। तो इसका आंसर भी डी है कि ये सभी होते हैं शिक्षा व्यवस्था के स्वरूप में उनके। आगे है अधिगम असमर्थी बालकों की विशेषताएं बतानी है हमें। चेतना की कमी होती है, ऑप्शन ए चेतना की कमी, ऑप्शन बी स्मृति की कमी, ऑप्शन सी संवेगात्मक प्रतिरोध और ऑप्शन डी ये सभी। तो जो अधिगम असमर्थी मतलब लर्निंग डिसेबिलिटी वाले बच्चे होते हैं उनकी विशेषताएं क्या-क्या होती है कि उनमें चेतना की कमी पाई जाती है, स्मृति की कमी भी मिलती है और संवेगात्मक प्रतिरोध भी होता है। तो इसका आंसर भी डी है, ये सभी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे 29, अधिगम असमर्थी बालकों का वर्गीकरण का आधार होता है। तो जो वर्गीकरण होता है वो किस बेस पे होता है? स्मृति स्तर के बेस पे, आकृति का ज्ञान, सर्वंग श्रवण ज्ञान और ये सभी।
तो ऑप्शन ए है जैसे इसमें कि किस आधार पे होता है, स्मृति के स्तर पे। ऑप्शन बी है आकृति का स्तर और ऑप्शन सी है श्रवण का ज्ञान और ऑप्शन डी है ये सभी। तो यहाँ पे भी इसका आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी, इन सभी बेसिस पे यहाँ पे वर्गीकरण किया जाता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिगम असमर्थी बालकों को शिक्षा दी जाती है सामान्य विद्यालय में, विशिष्ट विद्यालय में, समावेशी विद्यालय में और ये सभी। तो यहाँ पे देखना कि जो अधिगम असमर्थी बालक है उसको शिक्षा कहाँ पे दी जाती है। ऑप्शन ए सामान्य विद्यालय में, ऑप्शन बी विशिष्ट विद्यालय में और ऑप्शन सी समावेशी विद्यालय में और ऑप्शन डी ये सभी। तो जो अधिगम असमर्थी बालक है उसको सभी सेटअप में शिक्षा दी जाती है, चाहे वो सामान्य विद्यालय है, विशिष्ट विद्यालय है और समावेशी विद्यालय है। तो उम्मीद है आप सभी को ये क्वेश्चन समझ आए होंगे अच्छे से और आपकी प्रैक्टिस को दुरुस्त करने के लिए ऐसे ही हम डेली रूटीन में क्लासेस लेके आया करेंगे और आपकी तैयारी को अच्छे से करवाया करेंगे। तो ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें और इस वीडियो को तो अपने साथियों के साथ भी शेयर किया कीजिए, क्योंकि जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं तो उनके साथ ज़रूर शेयर किया कीजिए वीडियो, ताकि सभी तक पहुंच सके और सभी प्रैक्टिस कर सके अच्छे से। हम डेली रूटीन में लेके आएंगे ऐसी वीडियो तो ताकि आप सभी की अच्छे से प्रैक्टिस करवाई जा सके। Thank you.